Subject go में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं राजकुमार सिंह, आप देख रहे हैं subject Go. आइए सीखते हैं आज का अध्याय। Subject Go में आज हम जानेंगे कि ADCA और ADFA ये दोनों कंप्यूटर कोर्स के बीच में कौन सा कोर्स जो है सबसे बेस्ट होता है और इन दोनों में क्या अंतर है। तो चलिए दोनों में से जानते हैं कि कौन सा सबसे ज़्यादा जो है बेस्ट होता है। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप पहली बार subject Go देख रहे हैं और अगर अभी तक आपने subject Go चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे दिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके subject Go चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद एक बेल आइकन आएगा उसे भी दबा दीजिएगा, जिससे आने वाले नए वीडियो आप फ्री में देख पाएंगे और आपको मिलते रहेगा। तो चलिए आगे जानते हैं। तो यहाँ पे बात करते हैं ADCA और ADFA। अब यहाँ पे ये दोनों कोर्स जो है वो एक साल के होते हैं, यानी कि ADCA भी एक साल का होता है और ADFA भी एक साल का होता है। ADCA का मतलब होता है advance diploma in computer application और जो ADFA होता है उसका मतलब होता है advance diploma in financial accounting. तो दोनों में लास्ट में अगर आप ध्यान देंगे तो उसमें जो है कंप्यूटर एप्लीकेशन आ रहा है और इसमें फाइनेंशियल अकाउंटिंग आ रहा है, यानी कि इसमें फाइनेंशियल प्रॉब्लम के बारे में जो है होता है। और ये कोर्स जो है वो कोई भी कर सकता है, जिसने टेंथ कर रखा हो वो भी कर सकता है, जिसने ट्वेल्थ कर लिया हो वो भी, और अगर आपने कोई डिग्री या ग्रेजुएशन कर रखा है तो आप कर सकते हैं। आगे चलते हैं इन दोनों के बारे में जानते हैं। तो देखिए ADCA में क्या क्या सिखाया जाता है। ADCA का जो फीस होता है वो साढ़े सात हज़ार रुपये के आसपास होता है और फीस हमेशा ध्यान रखिए किसी भी कोर्स का फीस हमेशा फिक्स नहीं होता है, वो अलग अलग इंस्टीट्यूट या ब्रांच में अलग अलग तरह से जो है फीस होगा, क्योंकि वहाँ पे सिलेबस थोड़ा सा अलग होता है और फैकल्टी अलग टाइप का होता है, उनका जो है वहाँ पे इन्वायरमेंट अलग हो सकता है, ठीक है, ट्रेनिंग देने का तरीका अलग हो सकता है, तो उन पे जो है फीस निर्भर करता है। अब यहाँ पे बात करते हैं कि इसके अंदर सिखाया क्या जाता है। तो देखिए इसके अंदर सबसे पहले आपको सिखाया जाता है ADCA के अंदर बेसिक कंप्यूटर नॉलेज, यानी कि बेसिक कंप्यूटर कोर्स सिखाया जाता है, जिसके अंदर कंप्यूटर क्या है, प्रिंटर क्या है, माउस क्या है, कीबोर्ड क्या है, इसके बारे में बताया जाता है। Notepad, WordPad, M S paint, ये सभी चीज़ें आपको सिखाया जाता है। उसके बाद इसके अंदर आपको सिखाया जाता है M S Excel, M S Excel के बाद आ जाता है MS PowerPoint, M S Excel, उसके बाद MS Word, ये सभी चीज़ें। उसके बाद इसके अंदर आता है दूसरा dtp। dtp में क्या होता है, डेस्कटॉप पब्लिशिंग होता है, यानी कि Photoshop, page maker, Corel Draw, ये चीज़ें इसके अंदर सिखाया जाता है। उसके बाद आता है यहाँ पे नंबर चार पे दिया हुआ टैली। टैली जो है पूरा नहीं होगा यहाँ पे, टैली का सिर्फ आपको बेसिक नॉलेज दिया जाएगा, यानी कि कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ होता है टैली का जो आपको सिखाया जाएगा, जो कि आप बेसिक नॉलेज पे काम कर सकते हैं टैली पे। उसके बाद इसके अंदर आपको बेसिक इंटरनेट का नॉलेज दिया जाता है, इंटरनेट के बारे में बेसिक चीज़ें सिखाया जाता है। उसके बाद बात करते हैं कि ADC के अंदर तो ये सारी चीज़ था, अब ADFA के अंदर क्या होता है, तो इसका भी यहाँ पे कंपेयर कर लेते हैं।
तो ADFA जो कोर्स होता है वो 10 से पंद्रह हज़ार के बीच में होता है। और इसके अंदर सबसे पहले आपको बेसिक कंप्यूटर नॉलेज के बारे में बताया जाता है, सिखाया जाता है, जैसे MS Word, Excel, PowerPoint, ठीक है, notepad, WordPad, M S Paint, इन सभी चीज़ों के बारे में। उसके बाद दूसरा आता है इसके अंदर advance Excel with M I S training. इसके अंदर होता है एडवांस एक्सेल। अब एडवांस एक्सेल क्या होता है वो जान लेते हैं यहाँ पे। देखिए एडवांस एक्सेल का मतलब होता है, होगा यहाँ पे एम एस एक्सेल, लेकिन एम एस एक्सेल के अंदर फॉर्मूले जो है यहाँ पे कुछ ज़्यादा आपको सिखाया जाएगा। जैसे अगर हम एक्सेल का बेसिक कोर्स सीखते हैं तो उसमें क्या सिखाया जाता है, उसमें जो है बहुत ही नॉर्मल तरीके से हमें एक्सेल का यूज़ करना सिखाया जाता है। लेकिन एडवांस में क्या होगा, यहाँ पे सौ से लेकर डेढ़ सौ तक के जो है फॉर्मूले और जो है फाइनेंशियल फॉर्मूले होते हैं वो यहाँ पे आपको कराया जाता है, ट्रेनिंग दिया जाता है। और इसमें सिखाया जाता है आपको complete Tally E R P nine with G S T. G S T के साथ जो है टैली ई आर पी नाइन पूरा यहाँ पे आपको सिखाया जाता है। और उसके बाद यहाँ पे इंटरनेट सिखाया जाता है। अब यहाँ पे बात करते हैं टैली, यहाँ पे जो है ADFA के अंदर टैली जो है वो टैली ई आर पी नाइन होता है और ADCA के अंदर भी आप टैली ई आर पी नाइन चल रहा है। ये इसलिए चल रहा है क्योंकि आज के टाइम में टैली ई आर पी नाइन ही सीखना बेस्ट है, यही सभी जगह इस्तेमाल हो रहा है। तो यहाँ पे आपको देखिए यहाँ पे क्या डिफरेंस मिल गया। सबसे पहला डिफरेंस मिलता है फीस का। जो ADCA का कोर्स है वो कितने का है फीस यहाँ पे देख सकते हैं, और ADFA में पंद्रह हज़ार के आसपास जो है पहुँच रहा है। और उसके बाद दूसरा डिफरेंस है यहाँ पे कि जो ADFA course है इसके अंदर dtp कोर्स नहीं है, dtp नहीं सिखाया जाएगा, dtp की जगह आपको यहाँ पे एडवांस एक्सेल सिखाया जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे टैली बेसिक नहीं होगा, टैली यहाँ पे पूरा कंप्लीट सिखाया जाएगा आपको। उसके बाद आगे चलते हैं आप। अब देखिए आगे यहाँ पे आता है कि dtp तो इसके अंदर होगा ही नहीं, dtp तो बिल्कुल भी नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा dtp कोर्स का। तो आगे यहाँ पे कंपेयर करते हैं कि जब आप ADCA या ADFA computer course कर लेते हैं तो कौन-कौन से जॉब कर सकते हैं। तो देखिए अगर आप ADCA computer course कर लेते हैं तो आप कंप्यूटर ऑपरेटर का जॉब कर सकते हैं, डाटा एंट्री का और वेब डिजाइनिंग का, अकाउंटिंग का और ग्राफिक डिजाइनिंग का कर सकते हैं, यानी कि वेब डिजाइनिंग के अंदर ग्राफिक डिजाइनिंग भी सिखाया जाएगा। और उसके बाद फोटोग्राफी का कर सकते हैं, यानी कि फ़ोटो स्टूडियो खुद का खोलना चाहे या कहीं पे जाके काम करना चाहे तो वो कर सकते हैं। प्रिंटिंग प्रेस का काम कर सकते हैं, पैम्पलेट वगैरह छापने का, बैनर वगैरह तैयार करने का, ये जो है काम कर सकते हैं। और सैलरी जो दस से पंद्रह हज़ार के बीच में स्टार्टिंग में आपको मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे होता है ADFA, इसके अंदर होता है कंप्यूटर ऑपरेटर बन जाएंगे जब आप सीख जाएंगे ये कोर्स तो डाटा एंट्री का काम कर सकते हैं और अकाउंटेंट का कर सकते हैं। इसके अंदर आपको इससे ज़्यादा चीज़ें नहीं सीखने को मिलता है, लेकिन इसके अंदर जो भी चीज़ आपको सिखाया जाता है ADFA course के अंदर वो पूरा कंप्लीट होता है, क्योंकि इसके अंदर अगर आप ADFA computer course कर लेते हैं तो आप एक अच्छे अकाउंटेंट की तरह जो है वर्क कर सकते हैं, क्योंकि अकाउंट का जो है बहुत सारे चीज़ इसके अंदर आपको पूरा कंप्लीट सिखाया जाता है। तो वो अगर आप अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर लेते हैं, तैयारी कर लेते हैं, तो आप अकाउंटेंट का जो है जॉब अच्छे तरीके से कर सकते हैं और उसमें सैलरी जो है पंद्रह हज़ार से लेके बीस हज़ार के बीच में जो है स्टार्टिंग तौर पे ले सकते हैं।
तो अब हमने यहाँ पे जान लिया है ADCA और ADFA कंप्यूटर कोर्स में अंतर। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि ADCA course हमें करना चाहिए या ADFA करना चाहिए। तो देखिए, जिन लोगों ने सिर्फ टेंथ या ट्वेल्थ कर लिया है तो वो ADCA computer course करेंगे, अगर उनका मन अकाउंटेंट में नहीं है तो। लेकिन अगर किसी ने टेंथ पास कर लिया है या ट्वेल्थ कर लिया है और वो चाहते हैं कि मुझे जो है अकाउंटेंट का जॉब करना है, मुझे तो किसी भी कंपनी में जाके अकाउंटेंट का जॉब कर लूँगा, मुझे जो है अकाउंटेंट अच्छा लग रहा है, तो वो जो है ADFA computer course करेंगे। जैसे मान लीजिए अगर आपने कॉमर्स से ट्वेल्थ पास किया है तो कॉमर्स में अकाउंटेंट होता है, अकाउंटेंट हम पढ़ते हैं, तो अकाउंटेंट अगर आपने कॉमर्स पढ़ा है ट्वेल्थ में तो उसके बाद आप जो है ADFA computer course करेंगे, उसके बाद आप ADCA नहीं करेंगे। ADCA उनके लिए है जिन्होंने जो है अकाउंटेंट नहीं पढ़ा या अकाउंटेंट का काम नहीं करना चाहते, वो जो है ADCA course करेंगे। लेकिन जिन्हें इंटरेस्ट है कि मैं जो है अकाउंटेंट का जॉब कर सकता हूँ, अकाउंटेंट चीज़ें मुझे आता है, मैथमेटिकल चीज़ें मैं कर लेता हूँ, तो वो क्या करेंगे, वो ADFA computer course करेंगे। तो ये दोनों का सबसे बड़ा यहाँ पे डिफरेंस है। तो आप इस तरह से आप जो है डिसाइड कीजिए अपने माइंड में सोच के कि आप जो है कौन सा कंप्यूटर कोर्स करेंगे और क्यों करना चाहते हैं, आपका इंटरेस्ट किस में है। आप जो है ADCA course करके एक डिजाइनिंग या फोटोग्राफी का ये सारे काम कर सकते हैं, या फिर आपको जो है अकाउंटेंट का जॉब अच्छा लगेगा करना। अगर अगर आप अकाउंटेंट का जॉब अच्छे तरीके से कर सकते हैं, अकाउंटेंट आपने पढ़ा है, तो फिर आप जो है ADFA computer course कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे हमने आज जाना कि ADCA और ADFA computer course में क्या अंतर होता है और कौन सा कोर्स जो है यहाँ पे बेस्ट होता है। तो बेस्ट यहाँ पे दोनों होते हैं, मैंने आपको बता दिया, लेकिन दोनों जो है अलग-अलग फील्ड के लिए होते हैं। और अगर आपका कोई सवाल हो इस वीडियो से संबंधित तो आप जो है subject go dot in website पे जाके मुझसे सवाल पूछ सकते हैं। वेबसाइट पे आप जो है रजिस्टर कर लीजिए और उसके बाद लॉगिन करके वहाँ पे कोई भी सवाल आप पूछिए और 24 घंटे के अंदर जो है आपको जो है वहाँ पे रिप्लाई मैं उत्तर जो है दे दूंगा। तो देखते रहिए subject Go और सीखते रहिए। धन्यवाद, thank you. Subject Go के इसी तरह से आने वाले नए वीडियो सबसे पहले देखने और सीखने के लिए अगर अभी तक आपने subject Go चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके subject Go चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाले नए वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल पाए और आप देख पाएँ। और देखते रहिए subject Go और सीखते रहिए। धन्यवाद, थैंक यू।